नमस्ते, Third Eye में आपका स्वागत है। एक गंभीर बात है और वो गंभीर बात इसलिए कि जिसको कहते हैं ना बीटिंग बिहाइंड द बुश से काम नहीं चलेगा। कोरोना के समय मुझे ठीक से याद है कि एक लड़की का वीडियो वायरल हुआ था जो कुछ पागलों की तरह गो कराना गो कर रही थी। आज शायद इस देश के नागरिकों को कुछ लीडर के लिए go so and so, go so and so उस पागलपन की हद तक कहना होगा, नहीं तो इनके कान तक ये आवाज नहीं पहुंचेगी। मैं आज इसलिए एक पुराना वक्तव्य है लेकिन उसकी समीक्षा करना आवश्यक है, वो Manipur की बात है। Amit Shah जी ने जो डिटेल वक्तव्य सरकार की तरफ से Manipur पे आया वो Amit Shah जी का आया। मोदी जी की तो जैसी आदत है, उन्होंने उस पर लफाजी करके और कुछ कि हम Manipur के साथ खड़े हैं, हम Manipur के साथ हैं। अरे साथ खड़े हो तो काहे नहीं वहां कुछ कर रहे हो, मुंह जबानी जमा खर्च से थोड़ी होगा, साथ खड़े हैं साथ खड़े हैं। खैर चलिए, उन्होंने अपने जो वक्तव्य दिया उससे ये बिल्कुल साफ जाहिर हो रहा है कि Manipur की समस्या तब तक नहीं हल हो सकती है जब तक मेरे हिसाब से Amit Shah साहब का इस्तीफा नहीं होता है। क्योंकि देखिए उसके दो तीन कारण हैं। Amit Shah साहब इस समय बीजेपी में उनको बहुत से लोग चाणक्य बोलते हैं और चाणक्य जब बोलते हैं तो उसका रेफरेंस पॉइंट उनका लगातार इलेक्शन जीतना और चुनी हुई सरकार को गिरा के अपनी सरकार को येन केन प्रकरण बनाने की जो उनकी एक माहिर, जिसमें माहिर हैं वो उसको कहते हैं। जिस तरह से ईडी सीबीआई का दुरुपयोग करते हैं विपक्षी को डराने के लिए, विपक्षी को धमकाने के लिए, विपक्ष की सर, विपक्ष की सरकार तोड़ने के लिए, इस रेफरेंस में चाणक्य कहते हैं। चाणक्य को जब हम लोग बड़े हो रहे थे तो चाणक्य को बहुत पॉजिटिव हिंदुस्तान का एक ऐसा स्टेट्समैन बोला जाता था, इस तरह का गुरु बोला जाता था जो वो जो पॉजिटिव बातें करता था। दूसरा Amit Shah की ये हैसियत है कि भाई वो Amit Shah वहां आते हैं तो वो जीतते उस स्टेट में जाके ऐसी व्यू रचना करते हैं कि बीजेपी जीत जाती है। अब एक नया मैंने अभी देखा, क्योंकि ये तो दिया गया होगा एजेंडा, अब एक नया आ, मीडिया में चल रहा है कि he is one of the best parliamentarian, he is improve. आपको वो क्या Parliament के वो लगते हैं कि कितने अच्छे पार्लियामेंटेरियन हैं, उनकी किस स्पीच में आपको ऐसा लगा कि उन्होंने कोई ऐसी बात कही हो कि उनका नाम इतिहास में दर्ज हो? लेकिन वो भी एक अब नैरेटिव चलाया जाने लगा और, और उसको कुछ बहुत ही आ, मतलब जिसको कहते हैं एक्सपीरियंस, अनुभवी पुराने लोग भी इसको इंडोर्स कर रहे हैं।
और एक दूसरी चीज मैं इसमें एक और चीज कह दूं कि झूठ बोलने का जो एक, एक बीजेपी के लीडर्स की अपनी एक तरह की वो है, चतुराई है, उसमें मोदी जी के ऊपर तो ये आरोप लगता ही था, Amit Shah भी को भी सब लोग जानते हैं किस तरह का वो बातें करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे लीडर जिनको उनके बीजेपी में लीडर होने के कारण नहीं, जैसे उसमें से एक राज्यवर्धन सिंह राठौर है, खिलाड़ी रहे हैं और फौज में रहे हैं, इसलिए उनके ऊपर लोगों का विश्वास ज्यादा, मेरा भी विश्वास था। अब वो भी वहां बैठ के Parliament में खड़े होके अगर उनको झूठी बोलना, उन्होंने Manipur वाले उस नो कॉन्फिडेंस मोशन में झूठ बोला। उन्होंने बोला कि 2008, 2008 का जब ओलंपिक हुआ था तो कोई नहीं गया था, झांकने नहीं गया था। और अभिनव बिंद्रा ने अपनी किताब, मतलब ये रेफरेंसेस हैं इसके, बृजेंद्र सिंह का जो बॉक्सर थे उनके, इन लोगों के रेफरेंसेस हैं आज के नहीं, कि कैसे 2008 के ओलंपिक में सोनिया गांधी गई थी, सब लोग मिलने गए थे उनसे। अब इस झूठ को बोल के वो अपने पॉइंट स्कोर कर सकते हैं, लेकिन राज्यवर्धन राठौर साहब, आपका कंपटीशन वहां अनुराग ठाकुर और स्मृति ईरानी से, आप इस रेस में क्यों हिस्सा ले रहे हैं जिस रेस को आप जानते नहीं हैं? ये गंदगी की रेस के लिए आप नहीं बने हैं। यू, आप फौजी हैं, आप खिलाड़ी हैं, आप इन सब चीजों में बिना बात के हिस्सा ले रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है कि अगर उनको कहीं भी बुद्धि कोई देगा उनका जानने वाला, ये जो मैं कितना खराब बोल सकता हूं, मैं कितना गंदा बोल सकता हूं, मैं कितनी गाली दे सकता हूं, मैं कितना झूठ बोल सकता हूं, इस प्रतियोगिता में राज्यवर्धन सिंह राठौर को शामिल नहीं होना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। आ, मैं एक चीज और कहूंगा, अभी आपने कल करण थापर का एक आर्टिकल आया है, टेलीग्राफ में आया और जगह भी आया ही हो, मैं उससे भी कुछ चीजें लूंगा जो आज आपसे बात करूंगा। मुख्य यह है कि वहां पे जो Manipur का आज जो मुख्य मांग है और Manipur की समस्या हल कैसे हो, इसका जो पहला कदम है उसमें ऐसा माना जा रहा है कि वीरेंद्र सिंह को, जो वहां के मुख्यमंत्री हैं, उनको वहां से हटना चाहिए। अब वो इस्तीफा देंगे, क्योंकि एक बार तो उन्होंने वो नाटक किया था कि इस्तीफा लेके आए थे और उन्होंने कहा था कि Manipur की महिलाओं ने उनका इस्तीफा लेके फाड़ के फेंक दिया और इसलिए वो इस्तीफा नहीं दे पाए, या उनके, उनको उनके पद से बर्खास्त किया जाएगा। हिंदुस्तान में इस तरह की हिस्ट्री नहीं है। अपनी ही सरकार को बर्खास्त करने का एक, जो लोग पुरानी हिस्ट्री ढूंढते हैं, इंदिरा गांधी ने पंजाब में अपनी सरकार को बर्खास्त किया था, डबल इंजन सरकार आज के मायने में थी वहां। दूसरा, आ, मुझे ऐसा लगता है कि Amit Shah साहब ने अपने वक्तव्य में बिल्कुल साफ-साफ बोला है कि मैं वीरेंद्र सिंह को हम लोग इसलिए नहीं हटा रहे हैं क्योंकि ही is cooperative. तो ये भी वीरेंद्र सिंह के साथ खड़े हैं। और इस, इनके जो ज्यादा तक अगर आप इनके कार्यकलाप देखें Amit Shah साहब के, ये इंडोर्स नहीं कर रहे हैं वीरेंद्र सिंह के, ये बेसिकली ये चला रहे हैं। और ये आ, किसी को खड़ा होकर बोलना पड़ेगा और देश को भी ये समझना होगा, क्योंकि आ, ये जब ये Parliament में बोले थे कि आ, वीरेंद्र सिंह साहब इसलिए कोऑपरेट कर रहे हैं, जो कोऑपरेट करने का कारण था कि उन्होंने Amit Shah के या केंद्र सरकार के या गृह मंत्रालय के कहने से जब चीफ सेक्रेटरी चेंज किया, डीजीपी चेंज किया और एक सिक्योरिटी एडवाइजर सेंटर का वहां गया। ये बात मैं इसलिए बोल रहा हूं कि ये साफ साफ कह रहे हैं Amit Shah कि भाई मैं चला रहा हूं, it is me who is doing it. ये सात आठ मई के करीब, तीन मई को वायलेंस टेक्निकली शुरू होता है, सात आठ मई के करीब वहां का चीफ सेक्रेटरी ये बदलते हैं, जोशी साहब को भेजते हैं केंद्र से, मतलब बिल्कुल इनके हैंडपिक लोग हैं। फिर ये वहां का डीजीपी बदलते हैं लास्ट वीक ऑफ मई या फर्स्ट वीक ऑफ जून में, वो भी राजीव सिंह साहब जाते हैं। कौन है? सीआरपीएफ के डीजीपी, इनके बिल्कुल खास सीआरपीएफ, बिल्कुल मतलब रोजमर्रा रोज बात होती होगी इनकी, और सीआरपीएफ के हाथों ही ये बहुत से काम इस तरह के करवाते हैं। फिर ये क्या करते हैं, ये वहां एक सिक्योरिटी एडवाइजर नियुक्त करते हैं, कुलदीप सिंह। कुलदीप सिंह कौन है? Ex D ex DG DG CRPF. ये अपने लोगों को ले जाके पूरी तरह से Manipur का एडमिनिस्ट्रेशन चला रहे हैं। तो ये कहना कि आज की तारीख में वहां वीरेंद्र सिंह का राज चल रहा है, ये झूठी बात है। वहां पे राज केवल और केवल Amit Shah का चल रहा है। गवर्नर एक सहृदय महिला है, लेकिन है वो बीजेपी द्वारा अपॉइंटेड और करेंगे वही जो बीजेपी के, की केंद्र सरकार कहेगी। अब ये साफ है कि वहां की सरकार कौन चला रहा है, वो वीरेंद्र सिंह नहीं है, वो Amit Shah साहब है। मुझे ऐसा लगता है कि Amit Shah साहब को, बीजेपी को, मोदी जी को चुनाव के माइंडसेट से बाहर आना होगा। हर चीज चुनाव में नहीं तौली जाती है। देश को चुनाव से मत तौलिए, देश टूट रहा है। जो RahulGandhi कह रहा है ना, Manipur को आपने दो हिस्सों में दो फाड़ कर दिए हैं, उसके दो हिस्से कर दिए हैं, अब आप क्यों नहीं कर रहे हैं? वो सामने से आपका गणित आपको कह रहा है कि आप इसलिए नहीं कर रहे हैं। कुकी वहां पे करीब सोलह परसेंट है और मैतीज वहां पे तिरेपन परसेंट है। कुकीज प्राइमरली क्रिश्चियंस हैं, मैतीज प्राइमरली हिंदू हैं। यही सब आप बातें हैं ना आपके मन में। आपको इलेक्टोरली, आपको चुनावी वोटर जब आपको देखता है ना, आपको नागरिक तो दिख नहीं रहा है, आपको भारतीय तो दिख नहीं रहा, आपको तो वोटर दिख रहा है। और वोटर में आपको लग रहा है कि सोलह परसेंट, तिरपन परसेंट, तिरपन परसेंट वाले के, के साथ उसकी जातियों का भी साथ दो तो सोलह परसेंट के साथ मैं क्यों खड़ा हूं, मेरे, मेरे वोट खराब होंगे। अब एक चीज और कर लीजिए, एक चीज और समझ लीजिए, आप कहीं भी पढ़ लीजिए, आप कहीं भी गूगल कर लीजिए, कुकीज जो Manipur के हैं वो जीरो, एक भी, वो पूरी तरह से वो वीरेंद्र सिंह के ऊपर उनका कोई विश्वास नहीं रह गया है। कोई भी पीस वार्ता वो वीरेंद्र सिंह को नहीं मान रहे हैं। मैतीज जो है उनकी भी एक बात मैं आपको समझा दूँ। मैतीस का ये गूगल आप इसलिए करिएगा, ये समझिए ये लोग कौन है। मैतीस का एक वहां पे एक चीफ है प्रमोद सिंह। प्रमोद सिंह जो है वो मैती लेपुन, L double E P U N, Meitei Leepun के चीफ हैं और उनका एक हालिया बयान आया है। उनका जो हालिया बयान था, मैं फिर से आपको बता दूं उन्होंने क्या कहा है, सुन लीजिए। उन्होंने कहा है कि कुकीज Manipur में किराएदार की हैसियत से हैं और इनका सफाया होगा। He has he has specifically said कि, कि Kukis are tenants and they will be wiped out. ये मैती के जो मैती लिपुन के जो चीफ है उनका कहना है। दूसरे वहां एक ऑर्गेनाइजेशन है अरामबाई टेंगोल, मेरा प्रोनाउंसिएशन हो सकता है उच्चारण में को हो, अरामबाई टेंगोल, आप T N double G O L करके गूगल करिए। वो क्या कहती है, ऑर्गेनाइजेशन क्या है, वो एथनिक क्लिनजिंग की बात करती है कि कुकीज वुकीज को कैसे मार के हटाया जाए। और वो वीरेंद्र सिंह को अपना पेट्रन, मतलब वो मानती है कि वीरेंद्र सिंह और ये दोनों लोग, प्रमोद सिंह और ये दोनों लोगों के पेट्रन के हैसियत से, मार्गदर्शक की हैसियत से वो वीरेंद्र सिंह को मानते हैं। तो ऐसा व्यक्ति जो मैतीस के इस तरह की बातों को प्रमोट करता हो, वो कैसे Manipur में बैठ के निष्पक्ष होकर कोई हल निकालेगा? तो मुझे नहीं लगता है कि मणि वीरेंद्र सिंह के रहते इस तरह की कोई वार्ता हो पाएगी। एक चीज और, मतलब अगर चुनावी दृष्टि से भी देखिए, जो जिसको करण थापर ने भी छुआ है, वहां बीजेपी के बत्तीस एमएलए हैं। बत्तीस एमएलए में मई में जब ये शुरू हुआ उसमें से बत्तीस में से सात एमएलए कुकीज हैं। मैं सिर्फ बीजेपी एमएलए की बात, उन सात ने मई में लिख के दे दिया था कि भाई इनको हटाइए। फिर आठ मैतीज एमएलए ने जून में प्राइम मिनिस्टर के यहां जाके एक मेमोरेंडम सबमिट किया कि साहब आप वीरेंद्र सिंह को हटाइए, इनके रहते हुए कुछ नहीं होगा। तो बत्तीस में से पंद्रह तो आपके एमएलए कह रहे हैं कि वीरेंद्र सिंह को वहां से हटना चाहिए, बाकी ऑपोजिशन के एमएलए को छोड़ दीजिए, लेकिन आप नहीं हटा रहे हैं क्योंकि आपको तो वोट चाहिए। और मतलब ये सारी चीजें, आपको क्या लगता है कि अगर 40 एमएलए आके दिल्ली में डेरा डाले थे और फिर वो प्राइम मिनिस्टर को एक मेमोरेंडम देना चाहते थे जो प्राइम मिनिस्टर ने नहीं लिया, पीएमओ में उनके ऑफिस ने ले लिया, आपको क्या लगता है कि Manipur के जो दोनों एमपीज थे जिनको बोलने नहीं दिया गया, ये बिना Amit Shah की मर्जी के हुआ होगा या बिना बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व? भाई Amit Shah मतलब Amit Shah, ये बिना उनकी मर्जी के वो बीजेपी के एमएलए, बीजेपी के जो मिजोरम के एमएलए हैं, बीजेपी के नहीं है, मिजो नेशनल फ्रंट के हैं, लेकिन एनडीए की सहयोगी पार्टी है, उनको नहीं बोलने, उनका माइक ऑफ कर दिया गया। ये किसी के कहने पे ही हो रहा है ना। और वो दो उंगली, सारी उंगलियां पॉइंट करती हैं Amit Shah की तरफ।
Amit Shah वहां पे हम ये एक नया और शगुफा लाते हैं। जैसे हरदम ये कहते हैं कि सारा कुछ इस वजह से हो रहा है कि म्यांमार, पुराना बर्मा, म्यांमार में 2021 में जो सत्ता परिवर्तन हुआ उसकी वजह से, क्योंकि हमारा बॉर्डर वहां पे फेंसिंग नहीं है, तो उसकी वजह से बहुत से म्यांमार के लोग, बर्मीज लोग हिंदुस्तान में प्रवेश कर रहे हैं। और उनका कहना है कि उसकी वजह से Manipur का डेमोग्राफी बदल रही है जो, और वो वो जो लोग आए हैं वो करीब तीन हजार लोग वहां जंगलों में हैं। मैं एक चीज आपको बता दूं, तीन हजार लोग ये खुद एडमिटेड, सरकार इनकी फिगर्स हैं, कह रहे हैं कि वो Manipur में आए हैं। ये खुद ही कह रहे हैं कि जो मिजोरम, जो जनसंख्या के मामले में बहुत छोटा राज्य है Manipur के सामने, वहां साढ़े चार हजार आए हैं, वहां तो नहीं हो रहा है ये सब। आप यहां क्यों करवा रहे हैं? क्योंकि आपकी, जिसको कहते हैं ना, रोटी तभी सेक सकते हैं जब कहीं आग लगी हो, बिना आग की रोटी कैसे सेकी जाएगी, चुनावी रोटी। और दूसरी बात यह है कि वीरेंद्र सिंह हो चाहे Amit Shah हो, ये आज की तारीख में कुकीज को ऐसा लगता है कि ये मैतीज के साथ खड़े हुए हैं, क्योंकि पहला ये जो बात है कि म्यांमार से कुकीज आ रहे हैं यहाँ, ये जो नैरेटिव है इसको पुश कर रही है बीजेपी, मतलब ये मैतीज का आर्गुमेंट है। दूसरा मैतीज का आर्गुमेंट है कि ये सब लोग पहाड़ में और जंगलों में जाके अफीम की खेती करते हैं और स्मगलिंग करते हैं, इस तरह की बात है। अरे भाई स्मगलिंग करते हैं, खेती करते हैं, पकड़ो उनको, सजा दो। तीसरा एक और इंपॉर्टेंट चीज है जो कल भी राहुल गांधी भी कहे हैं और ये बहुत दिनों से चल रहा है, ये जो एक बीजेपी का माइंडसेट है ना कि आदिवासियों, ट्राइबल्स को ये वनवासी बोलना बोलते हैं, इनका भी एक संस्था है वनवासी आश्रम और क्या है। ये आदिवासी और वनवासी में जमीन आसमान का अंतर है, ये समझ लीजिए। वनवासी जब आप करते हैं तो आप उनको कह देते हैं कि जंगल में ही रहो। आदिवासी का जो बेसिक वो है, they were the owner of this land. Originally आदिवासी यहां के लोग थे, आर्यंस बाद में आए, हम लोग बाद में आए और उन्होंने हमें इस यहां रहने की शरण दिया और तब हम भारतीय हुए और हिंदू हुए। आदिवासियों का ये देश है, this land belongs to Adivasi, this culture belongs to Adivasi. आदिवासियों ने अपने कल्चर के साथ जो भी सभ्यताएं आई उन्होंने अपने, तो आदिवासी is a larger term. आदिवासी एक तरह से original owner of that place है, original owner of that society और कल्चर है। आप उनको वनवासी करके जो ग्रामवासी और गंवार में फर्क होता है, आप उनको गंवार क्यों बनाने की कोशिश कर रहे हैं? आप उनको वनवासी क्यों कह रहे हैं?
मतलब वो वन में रहेंगे। आदिवासी अगर आज देश के हमारे राष्ट्रपति हैं तो हम सबके लिए फक्र की बात है। वो अलग बात है कि आप उनकी कोई बात मानते नहीं है और सतपाल मलिक के अनुसार उनके यहाँ के अपॉइंटमेंट और बातचीत भी जब पीएमओ क्लियर करता है तब वो कर सकते हैं। आपने आपने उनको बात नहीं करने देना, वो अलग बात है, पर ये फैक्ट है कि ये देश आदिवासियों का है, पहला हक उनका है, तो उनको वनवासी मत बनाइए। और यही एक चीज आप Manipur में लार्जर अगर अगर स्पेक्ट्रम को देखिए, लार्जर कैनवस को देखिए तो आप कर रहे हैं। मेरे हिसाब से ज्यादा आवश्यक यह है कि आप सब लोग, हम लोगों को समझ में आए, ये वीरेंद्र सिंह ने ये सारा कुछ किया दिया Amit Shah का है, और Amit Shah जिस तरह की पॉलिसी को कर रहे हैं तो उनका कम से कम मेरे हिसाब से तो इस्तीफा केंद्रीय मंत्रिमंडल से होना चाहिए। अगर वहां से भी नहीं है तो home ministry, ministry of home से तो उनका हटना आवश्यक है अगर Manipur में आप कोई पीस या समझौता चाहते हैं। Thank you so much, धन्यवाद।